Hello students, how are you बेटा? मैं आपकी English teacher Usha ma'am. Today we are going to start our fifth chapter of plus one class, The Panch Parmeshwar, written by Munshi Premchand. बेटा ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है और इसके आज हमने शॉर्ट क्वेश्चन आंसर शुरू करने हैं। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा इसके बारे में बताती हूँ कि ये स्टोरी क्या है। इस स्टोरी में बेटा दो फ्रेंड्स हैं, जुम्मन शेख और अलगू चौधरी। उस वक्त ये सारी स्टोरी जो है एक गांव की है कि गांव में बताया गया है किस तरह से न्याय होता है, अगर कोई झगड़ा हो जाए तो उसको किस तरह से उसका निपटारा किया जाता है। This story introduces us to the natural agency of self-governance and justice in a natural community. It tells us about the Panchayati Raj system in which the Panch is considered the Parmeshwar. Panch को एक परमेश्वर का नाम दिया जाता है। It is believed that God speaks through a Panch lips. ये विश्वास किया जाता है कि भगवान पंच के मुख से भगवान ही बोलता है। And the people accept the decision of the Panch as the decision of God. और लोग जो भी वो अपना निर्णय सुनाता है उसको भगवान का निर्णय समझकर मान लेते हैं। This story also tells us that friendship is a divine bond, but in case of justice it must be kept in its proper place. Man's primary duty is to be just and true. This fact is brought about in this brought out in this story. इसमें यही कहा गया है कि फ्रेंडशिप जो है एक बहुत ही अच्छा बंधन है, लेकिन इस स्टोरी में ये भी बताया गया कि जब निर्णय की बात आती है तो फ्रेंडशिप को एक एक साइड पे रख दिया जाता है और जो भी उस कुर्सी पर, पंच की कुर्सी पर बैठता है वो एक साफ और स्पष्ट ही निर्णय बताता है। और यही इस स्टोरी के माध्यम में किस तरह से उन्होंने हमें बताया, इसी के बारे में हमने पढ़ना है। ठीक है, तो let us start first question. और क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि जो भी बच्चे मेरे वीडियो देख रहे हैं वो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। और बच्चे जितनी भी मेरी वीडियोस हैं वो हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी और उनकी पीडीएफ आपको हमारी website में अवेलेबल हो जाएंगी। तो let us start first question. What do you know about the friendship of Jumman Sheikh and Algu Chaudhary?
फ्रेंडशिप के बारे में बताना है कि इन दोनों की फ्रेंडशिप जुम्मन शेख और अलगू चौधरी की किस तरह की थी। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है, Jumman Sheikh and Algu Chaudhary were very good friends. They did not belong to the same religion. जो अलगू चौधरी और जुम्मन शेख बहुत ही अच्छे फ्रेंड थे और वो एक ही धर्म से नहीं, आ, से संबंध नहीं रखते थे। But they used to think alike, लेकिन वो एक ही तरह से सोचते थे। When one of them went out of the village with his family, जब एक अपने परिवार के साथ कहीं बाहर गांव से जाता था, he left his house in change of his other of the other, तो वो अपना घर सारा दूसरों को, अ, सौंप के चला जाता। They trusted each other deeply, वो एक दूसरे के ऊपर बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे। Second question, what was the problem of Jumman Sheikh's old aunt? Jumman Sheikh की आंटी जो थी, बूढ़ी आंटी, उसकी क्या समस्या थी? आंसर है, Jumman Sheikh's aunt had a small property, उसकी थोड़ी सी प्रॉपर्टी थी, but she had no one to look after it, लेकिन कोई भी उसकी देखभाल करने वाला नहीं था। In fact he had no close relative except Jumman. असल में जुम्मन के अलावा उसका और कोई भी रिश्तेदार नहीं था। Third question, why did Jumman laugh at the threat of old, old aunt to take the matter to take the matter to the panchayat? तो इसका आंसर है, Jumman knew that there was no one in the village who was not obliged to him. वो जुम्मन जान, जब वो जुम्मन जानता था कि गांव में ऐसा कोई भी नहीं है जिसके ऊपर उसने उपकार ना किया हो। He had worked for them many times. इसमें पहले में ये भी आएगा कि कोई भी, सभी उसका आदर करते हैं, कोई भी ऐसा नहीं है जो उसके कहे को मान, अ, इनकार कर सके, और उस सभी के बारे में वो सभी के काम बहुत बार आ चुका है। So he was sure that he would win at the panchayat meeting. उसको पक्का विश्वास है कि पंचायत की मीटिंग जो होगी उसमें वो जीत ही जाएगा। That was why Jumman laughed at the old aunty aunt when she threatens him to go to the village panchayat. और इसीलिए जुम्मन अपनी बूढ़ी आंटी के ऊपर, चाची के ऊपर हंसता है, और जब वो उसको धमकी देती है कि वो अपना केस जो है विलेज की पंचायत, गांव की पंचायत के पास ले जाएगी। फोर्थ क्वेश्चन आता है हमारा, how did the villagers react when Jumman's old aunt contracted connect, connected with them about the meeting of the panchayat? तो इसका आंसर है, Some of the villagers try to console her. कई गाँव वालों ने उसको दिलासा देने की कोशिश की। Some villagers try to put her off and other cursed the time. और कईयों ने उसको सुनकर भी अनसुना कर दिया जा और कईयों ने उसको ए, कहा कि ये समय का खेल है। There were very few people who were law abiding and considered and who listened to her sad story and offered her consolation. और उनमें से बहुत कम थे जो कि कानून को मानने वाले थे और कईयों ने उसकी स्टोरी को सुना और उसको दिलासा भी दिया। तो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है fifth, how did Algu Chaudhary react when the old aunt went to the went to him to request him to come to the panchayat meeting? तो जब उसने रिक्वेस्ट की कि तुम पंचायत की मीटिंग में आओ अलगू चौधरी को, तो उसका क्या रिएक्शन था? आंसर है Algu was in a fix. Algu जो था एकदम से वो हैरान हो जाता है और when the old, जैसे किसी बात को हम किसी को कहते हैं तो वो एकदम से देखकर खड़ा हो जाता है, इसने क्या कहा हमें। The old aunt requested him to come to the panchayat meeting, और उसने कहा कि तुम पंचायत की मीटिंग में आओ। He said that he would come there, वह वहाँ आएगा, but would not say anything during the panchayat, लेकिन पंचायत के दौरान वह कोई भी शब्द नहीं कहेगा। He said that, उसने कहा, Jumman was his dear friend and he did not want to spoil his friendship with him, कि जो जुम्मन है वो उसका बहुत ही प्यारा मित्र है और उसके साथ वो अपनी फ्रेंडशिप खराब नहीं करना चाहता। Six question, how did Jumman's aunt old aunt present her case? तो इसका आंसर है she told the panchayat, उसने पंचायत को बताया that she had transfer her property to the name of Jumman, कि उसने अपनी सारी प्रॉपर्टी जो है वो जुम्मन के नाम ट्रांसफ़र कर दी है। एंड इन रिटर्न, और उसके बदले में Jumman had agreed to feed and clothe her, और उसके बदले में उसने कहा था कि वो उसको भोजन देगा और कपड़े देगा। But Jumman had not kept his word, लेकिन वो अपने वायदे के ऊपर पूरा नहीं उतरा। She was ill treated at his house, वो उसके घर में उसके साथ बुरा व्यवहार किया जाता है। She requested the panchayat to decide the matter, उसने पंचायत को रिक्वेस्ट की कि वो इस मामले को इसके ऊपर अपना निर्णय सुनाए। तो seventh question.
Whom did Jumman's old aunt nominated as the head panch? और जुम्मन की बूढ़ी जो आंटी थी उसने किसको पंचायत का हेड बनाया था? आंसर है Jumman's old aunt had transfer her property in Jumman's name. Jumman की बूढ़ी आंटी ने अपनी सारी प्रॉपर्टी जुम्मन के नाम कर दी। When she was ill treated by Jumman and his wife, तो जब उस, वो जुम्मन की वाइफ और उसके द्वारा उसके साथ बुरा व्यवहार किया जाता है तो the old woman took her case to the panchayat. तो वो सारा केस जो होता है अपना पंचायत में ले जाती है। And she nominated Algu Chaudhary as head panchayat और अलगू हल हेड पंच और अलगू चौधरी को एक पंच का हेड बनाती है, पंचों का उसका नॉमिनेट करती है उसका नाम। आगे आठवां question, how did Jumman Sheikh become the enemy of his friend Algu Chaudhary? Jumman जो शेख जो था वो अपना उसका जो फ्रेंड था अलगू चौधरी उसका दुश्मन कैसे बन गया? Jumman's old aunt nominated Algu as the head panch. Jumman की जो बूढ़ी आंटी है वो जुम्मन का नाम अलगू अलगू का नाम हेड पंच के रूप में नॉमिनेट करती है। And being a panch Algu stood by the truth and gave his decision against Jumman. और जैसे ही वो पंच बन जाता है तो वो सच्चाई के रास्ते पे खड़ा होता है और जुम्मन के अगेंस्ट उसके विरुद्ध अपना निर्णय सुनाता है। That was why Jumman became his enemy, इसीलिए वो उसका शत्रु बन जाता है। नाइन्थ क्वेश्चन है बेटा, what was the matter of dispute between Algu and Algu Chaudhary and Samjhu Shah? अब अलगू चौधरी और समझू शाह के बीच में झगड़े का कारण क्या था? Algu had Algu had sold his ox to Samjhu. जो अलगू है वो समझू को अपना बैल बेच देता है। And Samjhu had promise to pay its price within one month. और वो उससे वादा करता है कि एक महीने के अंदर अंदर वो उसका सारा पैसा लौटा देगा। But Samjhu took so much work from the animal and it died. और समझू उस बैल से बहुत ज़्यादा काम लेता है जिससे कि वो मर जाता है। Now Samjhu refuse to pay its price. अब समझू जो है उसकी कीमत चुकाने से मना कर रहा है। He said, वो कहता है, उसने कहा कि Algu had sold him a sick ox, कि उसने उसको एक बीमार बैल जो था वो बेचा है।
आगे है हमारा tenth question, how did Algu Chaudhary and Jumman Sheikh became friends again? Algu Chaudhary और जुम्मन शेख दोबारा से किस तरह से दोस्त बन जाते हैं? तो इसका आंसर है Jumman was nominated as the head panch to solve the dispute. अब जुम्मन को एक हेड पंच के रूप में झगड़े का निपटारा करने के लिए अलगू चौधरी और समझू के बीच में वो नॉमिनेट किया जाता है। Then Jumman realise that a panch is nobody's friend or foe. वो जुम्मन जानता है, ने उस महसूस उसने किया कि जो पंच होता है किसी का मित्र नहीं होता, किसी का दोस्त नहीं होता और किसी का दुश्मन भी नहीं होता। Panch cannot see anything except justice. और पंच जो है उसको न्याय के सिवाय और कुछ दिखाई नहीं देता। So being panch he stood by truth and gave the decision in Algu's favour. और पंच बनकर वो सच्चाई पर खड़ा होता है और अलगू के फेवर में अपना निर्णय सुनाता है। Thus he became friends again. इस तरह से वो दोबारा से फ्रेंड्स बन जाते हैं, दोस्त बन जाते हैं। तो थैंक यू बेटा for watching my video. God bless you. मेरे ख्याल में सबको मेरी ये जो कहानी है समझ आ गई होगी। अब हम इसके नेक्स्ट वीडियो में हम इसके लॉन्ग क्वेश्चन आंसर करेंगे। Thank you, God bless you.